So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Hindustan Petroleum Corporation Limited HPCL Maharatna सरकारी कंपनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है। इन टोटल 100 वैकेंसी निकाली गई है। कोई एग्जाम नहीं, कोई फीस नहीं, सीधा इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है। इंजीनियर्स के लिए ये अपॉर्चुनिटी है जहां पर सैलरी प्रोवाइड कर रहे हैं 25,000 रुपीज़ पर मंथ। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। B B Tech in specific branches he apply कर सकते हैं, जैसे मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या chemical, civil, instrumentation, electrical, computer science, IT, electronics and telecommunication and many more branches. ये एक साल का अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम है और अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। और वैसे अप्रेंटिसशिप क्यों किया जाता है? ताकि आपका फ्रेशर का टैग हट जाए और आप एक्सपीरियंस वाले कैटेगरी में आ जाओ। और बहुत सारी कंपनीज अप्रेंटिसशिप को industrial experience, post qualification experience की तरह काउंट करती है, ठीक है। और सैलरी भी अच्छी मिलती है। HPCL में हाईएस्ट अप्रेंटिसशिप सैलरी आपको दिखाई पड़ेगी 25,000 रुपीज पर मंथ, और कोई भी कंपनी इससे ज्यादा अप्रेंटिसशिप में स्टाइपेंड नहीं देती है, ठीक है। चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। आप यहां पर देख सकते हो पीडीएफ आपके सामने है। HPCL is a Maharatna CPSE company, सरकारी कंपनी है, सरकारी काम आपका रहने वाला है। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप ये आपकी पोजीशन है for the engineers. Application date start हो गया था सेवेंथ जनवरी से, मैं वीडियो बना रहा हूं एट्थ जनवरी को, और ये कब तक चलेगा? फोर्टीन्थ जनवरी तक ये कहानी चलेगी, ठीक है। चलिए अब यहां पर बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो मिनिमम 18 इयर्स का एज, मैक्सिमम 25 इयर्स, और एज रिलैक्सेशन मिल जाता है। सरकारी कंपनी है तो यहां पर स्पेशल कैटेगरीज को रिजर्वेशन दिया गया है। स्टाइपेंड के बारे में बात करें तो 25,000 रुपीज पर मंथ का स्टाइपेंड है। और यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप इंजीनियर जो ब्रांचेस एलिजिबल किए गए हैं, that is mechanical, electrical and electronics, chemical, civil, instrumentation, electrical, petrochemical, safety, computer science, IT, electronics and communication, oil technology, food technology, industrial and petroleum engineers. तो मुझे लगता है सारी चीजें क्लियर है। इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो नाट्स पोर्टल पर जा करके आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, वहां से आप अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप पास आउट हो बिफोर फर्स्ट जनवरी, जनवरी नहीं है ये, ये है अप्रैल, सो फर्स्ट अप्रैल 2020 के पहले अगर आप पास आउट हो तो उस केस में आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये हर एक अप्रेंटिसशिप का रूल है कि रिसेंट 3 इयर्स में अगर आपने पास आउट किया है तब आप अप्लाई कर सकते हो। और दो रूल है, दूसरा रूल ये है कि अगर आपने कहीं अप्रेंटिसशिप कर लिया है या कर रहे हो या जॉब कर लिया है या कर रहे हो, उस केस में आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे लगता है सारी चीज़ें क्लियर हो रही है।
और इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीसरा कि ये एक साल का ही Apprenticeship ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है और यहाँ पर परमानेंट जॉब आप क्लेम नहीं कर सकते हो। सिलेक्शन मेथड बहुत ही सिंपल रखा गया है, इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा। जो टेंटेटिव डेट बताए गए हैं वो है मंथ ऑफ जनवरी 2023 और जो मेरिट लिस्ट निकलेगी वो निकलेगी ऑन द बेसिस ऑफ आपने कितना स्कोर किया है इंजीनियरिंग के डिग्री में और आपने इंटरव्यू में कैसे परफॉर्म किया है। बस इतना ही है। बाकी कैसे क्या अप्लाई करना है उसके बारे में जानकारी दे रखी है और इस पीडीएफ की लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप जा करके पढ़ सकते हो। वैसे विशाखापट्टनम में आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम रहने वाला है, ठीक है, आंध्र प्रदेश में रहने वाला है। और बस इतना ही है। फिर आप देख सकते हो कि बाकी डिटेल जानकारी दे रखी है अबाउट द Apprenticeship और जब ट्रैवल की कॉस्ट है वो कैसे क्या पे होगी या नहीं होगी उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। और अगर आपको कुछ क्वेरी है या डाउट है तो ये रहा फ़ोन नंबर, ये रहा ऑफिशियल ईमेल आईडी, आप यहाँ पर पूछ सकते हो। So that's it for today. I hope you have understood all the points. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.